विक्सित भारत बनाने के लक्ष्की पूर्ती के एक सुभारम के रुपे देखा है। बजेट को भावी अम्रतकाल की द्रस्टी से देखा और परखा गया है। ये देश के लिए सुभसंकित है कि देश के नागरिक भी अगले पचीस वरसों को इनी लक्षों से जोड़ कर देख रहे हैं। साथियों, बीते नव वर्षों में देश विमेन लेट डेवलप्मेंट के वीजन को लेकर आगे बढ़ा है। भारत ने अपने बीते वर्षों के अनुफव को देखते हुए। विमेन डेवलप्मेंट से विमेन लेट डेवलप्मेंट के प्रयासों को बैस्वीक मंच पर भी ले जाने का प्रयास किया है। इस बार भारत के अध्रिक्स्ता में हो रही G20 की बैठकों में भी ये विशाय प्रमुकता से छाया हुआ है। इस वर्ष का बजेट भी विमेन लेट डेवलप्मेंट के इन प्रयासों को नहीं गति देगा। और इसमें आप सभी की बहुत बड़ी भूमिका है। मैं इस बजेट वेबिनार में आप सभी का स्वागत करता हुँ। साथियों नारी शक्ति की संकल्प शक्ति, इच्छा शक्ति, उनकी कल्पना शक्ति, उनकी निर्णे शक्ति, परीत फैसले लेने का उनका सामर्थ, निर्धारित लक्षों को प्राप्त करने के लिए, उनकी तपस्या, उनके परिश्रम की पराकाश्टा, ये हमारी मात्रु शक्ति की पहचान है, ये एक प्रतिविंब है, जब हम विमेन लेट डेवलोप्मेंट कहते हैं, तब उसका आधार यही शक्तियां है, मा भारती का उजवल भविश्वन स्थित करने में, नारी शक्ति का एशामर्थ, भारत की अनमोल शक्ति है, यही शक्ति समों, इस सताब्दी में, भारत के स्केल और स्पीड को बढ़ाने में, बहुत बड़ी भूमिका निभा रही हैं, साथियों, आज हम भारत के सामाजिक जीवन में, बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन महसूस कर रहे हैं, पिछले कुछ वर्षों में, भारत ने जिस प्रकार, विमेन एमपावर्मेंट के लिए काम किया है, आज उसके परिणाम नजर आने लगे हैं, आज हम देख रहे हैं, कि भारत में, पुरुषों की तुलना में, महिलाओं की संख्या बढ़ रही है, पिछले नव-दस वर्षों में, हाई स्कूल या उसके आगे की पढ़ाई करने वाले लड़कियों की संख्या तीन गुना बढ़ी है, भारत में, साइंस, टेक्नलोजी, इंजिनेरिंग, और मैस में, लड़कियों का एन्रॉल्मेंट आज 43 परसंट तक पहुँच चुका है, और ये, सम्रुद्द देश, विक्सित देश, अमेरिका हो, यूके हो, जर्मनी हो, इन सबसे भी ज़्यादा है, इसी तरह, मेडिकल फिल्ड हो, या खेल का मैदान हो, बिजलेस हो, या पुल्टिकल एक्टिविटी हो, भारत में महिलाओं की केवल भागिदारी नहीं बड़ी है, बलकि वो, हर क्षेत्र में आगे आकर नेत्रु तो कर रही है, आज भारत में ऐसे अनेक शेत्र हैं, जिन में महिलाओं शक्ति का सामर्थ नजर आता है, जिन करोड़ों लोगों को मुद्रा लोन दिये गए, उनमें से करीब सत्तर प्रतिशत लाभार्थी देश्ट की महिलाएं हैं, ये करोड़ों महिलाएं अपने परिवार की आय ही नहीं बड़ा रही हैं, बलकि अर्थ ववस्ता के नए आयाम भी खुल रही हैं, पियम स्वनीदी योजना के माद्यम से बिना गरंटी आर्थिक मदद देना हो, पशू पालन को बढ़ावा देना हो, फिसरीज को बढ़ावा देना हो, ग्रामोद्योग को बढ़ावा देना हो, एपियोज हो, खेल क स्पोर्ट्स हो इन सभी को जो प्रोथान दिया जा रहा है उसका सरवाधिक लाब और अच्छे से अच्छे परणाम महिलाओं के द्वारा आ रहे हैं देश की आधी आबादी के सामर्त से हम देश को कैसे आगे ले जाएं हम नारी शक्ति के सामर्त को कैसे बढ़ाएं इसका प्रतिविन इस बजेट में भी नजर आता है महिला सम्मान सेविंग सेडिपिकेट स्कीम इसके तहट महिलाओं को साड़े साथ परसंट इंट्रेस रेट दिया जाएगा इस बार की बजेट में पीएम आवास योजना के लिए करीब असी हजार करोड रुपी रखे गए हैं ये राशी देश की लाखों महिलाओं के लिए घर बनाने में काम आएगी भारत में बीते वर्षों में पीएम आवास योजना के जो तीन करोड से अधिक घर बने हैं उन में से अधिकाउंस महिलाओं के ही नाम है आप कल्पना कर सकते हैं वो भी एक जमाना था जब महिलाओं के लिए न तो कभी खेत उनके नाम होते थे न खलिहान उनके नाम होते थे न दुकान होती थी न गर होते थे आज इस विवस्ता से उन्हें कितना बड़ा सपोर्ट मिला है PM आवास ने महिलाओं को घरते आर्थिक फैंस्टों में एक नई आवाज दी है साथियों इस बाहर के बजेट में नए उनिकॉंट बनाने के लिए अब हम स्टार्टप की दुनिया में तो इनिकॉंट सुनते हैं लेकिन क्या सेल्फेल्फ गुरुप में भी ये संबभ है क्या ये बजेट उस सपने को पूरा करने के लिए सपोर्ट करने वाली गोशना लेकर करके आया है देश के इस वीजन में कितना स्कोप है ये आप बीते वर्षों की ग्रोथ स्टोरी में देख सकते हैं आदेश में पांच में से एक नौन फार्म बिजनेस महिलाए संबाल रही है बीते नौ बर्षों में साथ करोड से ज़्यादा महिलाएं सेल्फ हेल्फ ग्रूप में शामिर हुई है और वो अलग-अलग छेत्रों में काम कर रही है ये करोडों महिलाएं कितना वेल्यू क्रियेशन कर रही है और इसका अंदाज आपको इनकी केपिटल रिक्वार्मेंट से भी लगा सकते हैं नौ बर्षों में इन सेल्फ हेल्फ ग्रूप ग्रूप से सवाँ छे लाग करोड रूपिये का लोन लिया है ये महिलाएं केवल छोटी एंटर्परिनर ही नहीं है बलकि एक ग्राउंट पर सक्षम रिसोर्स परसन का काम भी कर रही है बैंक सक्षी, क्रिसी सक्षी, पशू सक्षी के रूप में ये महिलाएं गाउं में विकास के नए आयाम बना रही है साथियों, सहकारिता क्षेत्र उसमें भी महिलाओं की हमेशा बड़ी भूमी का रही है आज कोपरेटिव सेक्टर में आमुल्चुल बदला हो रहा है आने वाले वर्षों में दो लाग से ज़्यादा मल्टी पर्पस कोपरेटिव डेरी कोपरेटिव और फिसरिस कोपरेटिव बनाये जाने वाले हैं एक करोड किसानों को नेचरल फार्मिंग से प्राकृतिक खेती से जोडने का लक्षा रखा गया है इसमें महिला किसानों और प्रोडुशर गुर्प्स की बड़ी भूमिका हो सकती है इस समय देशी नहीं पूरी दुनिया में मिलेट्स यानि स्री अन्न को लेकर जागरुकता आ रही है उनकी दिमान बढ़ रही है ये भारत के लिए एक बड़ा आउसर है इसमें महिला सेल फेल गुरुप की भूमिका को और बढ़ाने के लिए आपको काम करना होगा आपको एक और भात याद रखनी है हमारे देश में एक करोड आधिवासी महिला ये सेल फेल गुरुप में काम करती है उनके पास ट्राइबल छेत्रों में उगाए जाने वाले स्री अन्न का बारम पारिक अनुभव है हमें स्री अन्न की मार्केटिंग से लेकर इनसे बने प्रोसेस फूर्ट जोए जुड़े कावसरों को टैप करना होगा कई जगाँ पर माइनर फूरेस्ट प्रोडिस्ट को प्रोसेस करके मार्केट तक लाने में सरकारी समस्ताइस आयता कर रही है आज ऐसे कितने सारे सेल फेल ग्रुप रिमोट इलाकों में बने हैं हमें इसे और व्यापक से नर पर लेकर जाना चाहिए चाहती हो ऐसे तमाम प्रयासों में युवाओं के बेटियों के स्किल डेवलप्मेंट की बहुत बड़ी भूमेका होगी इसमें विश्व कर्मा योजना एक बड़े ब्रिज का काम करेगी हमें विश्वकर्मा योजनाम है महिलाओं के लिए विशेस अवसरों को पहचान कर उन्हें आगे बढ़ाना होगा जैम पोर्टल और एक कॉमर्स भी महिलाओं के वेवसाय को विस्तार दे रहे का बड़ा माध्यम बन रहे हैं आज नई टेकनोलोजी का फायदा हर सक्टर ले रहा है हमें सेल्फ हेल्फ गृूप को दी जाने वाले ट्रेनिंग में जादा से जादा नई टेकनोलोजी के प्रहुक पर बल देना चाहिए साथियों देश आज सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास और सब का प्रयास की भावना के साथ आगे बढ़ रहा है जब हमारी बेटियां सेना में जाकर देश की सुरक्षा करती दिखाई देती है राफेल उडाती दिखाई देती है तो उनसे जुड़ी सोच भी बदलती है जब महलाएं एंटर्प्रेनर्स बनती है फैसले लेती है रिस्क लेती है तो उनसे जुड़ी सोच भी बदलती है अभी कुछ दिन पहले ही नागा लेंड में पहली बाड़ दो महलाएं विधायक बनी है उनमें से एक को मंत्री भी बनाया गया है महलाओं का सम्मान बढ़ा कर समानता का भाव बढ़ा कर ही भारत तेजी से आगे बढ़ सकता है मैं आप सभी से आवान करूँगा आप सभी महलाओं बहनों बेटियों के सामने आने वाली हर रुकावट को दूर करने के संक्रब साथ आगे बढ़े चाहत्यों आठ मार्च को महला दिवस राष्पती द्रवपदी मुर्मु जी ने महला ससकती करन उस पर एक बहुती भावुक आर्टिकल लिखा है इस लेख का अंत राष्पती मुर्मु जी ने जिस भावना से किया है वो सभी को समझनी चाहिए मैं इस लेख से उनी को कोट कर रहा हूँ उन्होंने कहा है हम सब की बलकि प्रतेग व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि इस प्रगति को तेजगति प्रदान की जाए इसलिए आज मैं आप सबसे प्रतेग व्यक्ति से अपने परिवार आसपडोस अत्वा कारिस्थल में एक बदलाव लाने के लिए स्वयम को समर्पित करने का आगर करना चाहती हूँ ऐसा कोई भी बढ़लाव जो किसी बच्ची के चहरे पर मुस्कान बिखेरे ऐसा बढ़लाव जो उसके लिए जीवन पर आगे बढ़ने के अवसरों में बृद्दी करे आप से मेरा यह अनुरोद रदय की गहराईयों से निकला है मैं राश्पती जी के इनी शब्दों के साथ अपनी बात समाप्त करता हूँ आप सभी को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद